हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं एक नजराना सब्सक्राइब करें और बाएं दर्वाजे पर अलबप छोड़ के क्या है बाहर इतनी रात को ठीक है तुम लिख लो मैं देखती हूँ ओके बाए बाए इसमें कुछ लिखा भी नहीं है एक नजराना सालूंखे के लिए सालूंखे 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 सब क्षालूंखे सालूंखे साथ क्या लेना दिल है तो दोस्तों जिस घड़ी का आपको इंतजार था वो घड़ी अब आ गई अब दिल थाम कर बैठिये कुछ ही पल में आप ये दुरलब ममी देख पाएंगे ये ममी हमें बड़ी मुश्किल से मिली है इसे हमने एजिप्ट से मंगाया है और ये हमारे म्यूजियम के लिए बड़े गर्व की बात है ये दुरलब ममी सिर्थ और सिर्थ यहां है और इस दुरलब ममी को यहां तक पहुँचाने का सारा श्रह जाता है Mr. Habib को जिन्होंने इस 2000 साल पुरानी ममी को हमारे म्यूजियम तक पहुचाया है और अब मैं आपका ज्यादा वक्त ना लेते हुए आपके सामने पेश करता हूँ ये दुरलब ममी लेडिस एंड गेंटमेन आपके सामने पेश है कायरो की शान तलातत है इस ममी का नाम अंदर देखो ये किस ने लिख दिया और ये क्या है लाफा माता येले येले आशरे आशरे रीड के हड़ी के साथ सिफ़ ये खोपडी जुड़ी हुई है कंगाल का बाकी का इससा तो गाव है सर कोई ऐसा क्यों करेगा कई ऐसा तो नहीं कि वो हम सब को कुछ बताना चाहता है हो सकता है इसलिए इस ममी के एक्जिबिशन जे पहले उसने इस हड्यों के ढाचे को यहाँ पिला के रख दिया पर सर इतनी कड़ी सुरक्षा होने के बावचूद खोनी ने इससब किया कैसे होगा ना श्रिया ये बात तो है और इसका जवाब यही मिलेगा सर इस ममी को कपड़ा ठकने से पहले आखरी बार कप चेक किया थे से सर कल रात करी बस बज़े तब तक सब कुछ ठीक ठाक था मलब दस बज़े के बाद कोई अंदर घुसा और उसने इस अब किया सर इस हॉल में तीन कैमरा लगे जिसने भी यह सब किया है वो इन कैमरों में जरूर कैप्चर हुआ होगा Mr. Vijay इन तीनों कैमरेज के फोटेज चाहिए हमे ठीक है सर Varun सर CCTV फोटेज देखने का इंजाम करो ओके आप चिंता मत कीजी आपकी ममी को कुछ नहीं होगा और अब यह हमारी जिम्मेदारी और वैसे भी अब CID वाले आ चुके हैं वो सब समाल लेंगे कितना टाम लगे और सर वो आ गए सर फोटेज तेयार है सबको दिखाऊ वे यह किया यहाण जेए एक ?... प्होटेज ब्लांक क्यों हो गए? ज़र प्हर फिरसे प्लेख भर से? इस पुछ भी नहीं है हाँ काहीऑ मगर फिर्टिज ब्लांक के भी सकता हैं? जर आब थूसरे अब्रीज का इपड़एज दिखाए ऐख जो इसे, ऐख लृव कैसे, ऐसे कैसे हो सथाते जिक्ते फोटेज भी हो अ, इस चैमरे में आषरत, लंडबय बाल वाली आ रहन द्घ्टेख रही है और दूसरेear कैमरे में को अढ़ायरा है, कैसे हो सब्टा है एक कैमरे पर दिखी और दुसरी में गायब कैसे हो सकता यह देखो तो खुनी यहाँ इस खिड़की से अंदर आया है सर अगर यह खुनी इस खिड़की से अंदर आया है और एक कैमरे में कैप्चर हुआ है बाकी दोनों कैमरों में कैप्चर क्यों नहीं हुआ तुझ इसलिए काविन क्यूकर शायद ये खिड़की कैमरा के रेंज से बाहर है यहां से अंदर आने के बाद वो इस तरफ गया होगा शुपके निकला और इस कैमरे के नीचे से होते हुए वो आगे बड़ा और यहां से आगे जाने के बाद उसने इस कैमरे को लेजर लाइट से ब्लाइंड कर दिया और यहां से आगे गया और उस हड्डियों के धाचे को यहां इस कैमरे से नीचे लेके और फिर शायद लेजर उसने इस कैमरे पर मारा और फिर उस धड्डियों के ढाचे को यहां पर रखे चला गया मगर जाते वक्त वहां उस कैमरे में वो कैद हो गया सेर इसका मतलब जिसने भी यह किया है वो अच्छी तरीके से जानता था कि इन कैमरों में कैट कैसे नहीं होना है इसका मतलब वो जो कोई भी है उसे इस म्यूजियम की अच्छी जानकारी थी सर यानिक ये सारा काम किसी अंदर वाले का है यहां किसी काम करने वाले का आश्या ये काम यहां के किसी करमचारी का ही है सर वो खिड़की देखने में काफी चोटी लगती है पतलब जो भी अंदर आया है वो जादा कटका नहीं होगा पांच फिट के असपास असर वो आदमी बहुत पतला दूबला होगा आदमी क्यों? वो कई और अउरत भी हो सकती है उस फुटेज में उसके काफी लंबे बालत है नहीं सर, ये दोनों ऐसा काम नहीं कर सकती ये तो हमारे हैं काफी सालों से काम कर रही है तो फिर कौन कर सकता है? एक मेरे, टेक मेरे ज़रा वो फुटेज दिखाना जहां पर वो आउरत दिखी दी फ्रेम में पसकोरो से अब जारा जूम कर ना इस औरत के दो साहिल्टोक्स है सर ये लड़कियों का कोई नया फैशन है नहीं पंकच, ये कोई औरत नहीं है औरत के फेस में कोई आदमी घूम रहा है औरत के फेस में आदमी? मिस्टर वीजे, आपके स्टाफ में कोई ऐसा है जो इस वक्त यहां पर मौझद नहीं है? हाँ सर, एक करमचारी था जो टूर गाइट का काम करता था था मतला बभी का है? सर वो दो हफते पहले म्यूजियम का कुछ सामन चुराते हुए रही हातों पकड़ा गया अनिल नाम था उसका हाँ सर, अनिल के कट-काठी ऐसी है कि वो इस खिर्की से आ जा सकता है और एक मुजियम को एक टूर गाइड से बहतर कौन जान सकता है इस अनिल से मिलता है अँ बोड़ी अजीब बाद सर, खराको ना, एक अजीब डीवीडी आई है आपके नाम से लाब में डीवीडी? हाँ सर, अब यह देखे सर एक नजरा ना सालुखे के लिए सर, इसमें ना एक जलती हुई गाड़ी दिखाई है कुछ लोग अपना मूँ छुपाए खड़े है और वही लोग आपके नाम के नारे लगा रहे हैं सब तारीका यह सब उल्जाने के वाला मामला है कोई हमें भटकाना चाहता आपने काम से रखो, यह डीवीडी वहापर रखो, काम पे ध्यान दो, कमा देखो इस डीवीडी को उदर और यह तर आओ क्या हो अब बस? कोई सवाल नहीं पूछा आती? खावों उशे सब किसाब चलो कर बात है मैं आपको ऐसी बात बताता हूँ जिससे शायद आपका मौनवर्द तूट जाएगा पॉस बड़ी माथा पच्ची करने के बाद अच्छी तरह से जाच करने के बाद पता लगा कि इस रीड की हड़ी में छेड़ चाड़ की गई है रीड की हड़ी के साथ छेड़ चाड़ की मतलब मतलब यह कि इस रीड की हड़ी की हर वर्टी ब्रा को बहुर से देखो तो पता चलता है कि सारी वर्टी ब्रा उल्टे शीदे करम में लगे हुई है रीड की हड़ी यह गलत करम में लगी है इसका क्या मतलब हो सकता है? मतलब यह के देखो यह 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 वल्ट्री बाद C1 इसके बाद होनी चाहिए C2 लेकिन यहां पर है से सब और ऐसी यह सब कोछ उल्टा-पुल्टा तो रीड के हट्टी में बाकी हट्टी के टुकड़ है अलगी करम है? हाँ, सारी हट्डियां बिल्कुल उल्टी-पुल्टी लगाई गई है जैसे कि C1 के बाद आना चाहिए C2 पर है C7 फिर आना चाहिए C3 पर है C2 और उसी तरह से सारी हट्डियां C1, C7 टॉकस अभी यह क्या है कुछ समझ में नहीं आ रहा है? और जिसने भी यह किया है न सारुन के किसी खास मकसद से ही किया है खास मकसद से और एक वाद जिस किसी ने भी यह किया है न बास उसे मानव शरीर की और मानव के हड्डियों के धाचे की बड़ी अच्छी जानकारी है इन सर, ये सब करने के लिए कोई इतनी तकलीफ क्यों उठाएगा? साचिन, मुजरीम ये सब करके हमें ये बताना चाहता है कि हमारा मुकाबला किसी साधरन आदमी से नहीं है. तो बहुत खतरनाख है. सिर्फ खतरनाख ही नहीं. दिमागी बीमारी है इस आदमी को. मतलब सर, तीन और लोग मरें? खुन तीन और लोगों का है. तीन लोग और मरें? सचिन, तीन लोग मरें हैं या जिन्दा? ये तो तब ही पता चल जाएगा जब हम. इससे इस सिर्फ रे को पकड़ लेंगे तब. लेकिन जिन्दा. सर, लगता है कमरे में कोई भी नहीं है. चांद मारो, देखो किया मिलता है. सर! सर, ये देखे, अनिल. सर, जिन्दा है. मगा साथ से बट दीमे चल नहीं है इसके. मंकाश, आमिलेंस को फोन करो, चल ली. सर, लेकिन जानता हूँ कि मेरा ये संदेशा तुम तक जरूर पहुचेगा. मैंने सुना है कि तुम दुनिया के एक प्रसित, फॉरेंसिक विशेशग्य हो. और मुश्किल से मुश्किल के इसको चुटकी बजाते ही हल कर लेते हो. मैं ऐसा नहीं मानता. मेरी निजरों में तुम सिर्फ एक आम इनसान हो. और अब मैं आ गया हूँ. और बहुत जल्द दुनिया के सामने तुम्हारी असलियत ला कर रख दूँगा. सालूंगे, मैंने तीन आत्मियों को बंदी बना कर रखा है. अब उनके जिन्दगी तुम्हारे हाथों में है. तुम चाहो तो उन्हें बचा सकते हो. तुम्हारे पास जो रीड की हटी है, उसके जरीय उन तक पहुँच सकते हो. लेकिन तुम्हारे पास सिर्फ और सिर्फ छे गंडे हैं. तो दिखाओ अपनी काबलियत और अगर तुम उन तीन लोगों को नहीं बचा सके, तो उनकी मौत की जिम्मेदार होगे तुम. और तुम्हारा समय शुरू होता है अब. सर, ये आदमी तो खुले हैं, आम डॉक्टर सालूं के को चुनोती दे रहा है. सर, हमें सालूं के सर को इसके बारे में बता देना चाहिए. सर, हमारे पास सिर्फ छे गंटे. हाँ, पंकरज, अभी डॉक्टर सालूं के ये मदद कर सकते हैं, इन तीनों मासुमों की जान बचाने में. तारिका इन तीनों खून की रिपोर्ट से कुछ पतानी पड़ रहा है. और हमारे पास सिर्फ सिर्फ साले चार गंटे हैं. और इस मुझरिम के मुटाबिक, ये सतबूत ही हमें सही रास्ता दे सकता है. कुछ तो ऐसा है, तारिका जो हमारी नजरों से छुप रहा है. क्या हो सकता है ये? सर, इस मुझरिम ने आपको ही ऐसे चुनाओती क्यों दी? मेरे कहने का मतलब है कि कहीं आपके अतीत में कभी ऐसा कुछ तरह नहीं हुआ, कोई हाट साव अगेरे, जिससे आपको अभी भी अफसोस हो. तारिका, ये मुझरिम दिमागी तौर पागल है, हमें भटकाना चाथा, बस ताट सिट. और सर, वो डीवीडी? क्या हो, सांगी? क्या पता चला? बस, हमारे पास सिर्फ साड़ी चार गंटें, वक्त गुजरता जारा है और मुझे अभी तक कुछ पता नहीं चला है. यार वही में तुझे कहने आयो कि जल्दी बता. बस, मुझे लगता है इस रीट की अड़ी में कोई कोड है, मुझे एक एक वर्टी ब्रा फिर से चेक करनी पड़ेगी, बस. हाँ, बस, इस वर्टी ब्रा में कुछ गड़बड है. क्या करा पड़े, सार? एक बिनट, एक बिनट. एक बिनट, बस. हाँ, बस, पकड़ में आ गया, बस, इस इनसान की, ये वर्टी ब्रा में, ये वर्टी ब्रा इनसान की नहीं है. तो फिर किस की है सारों के? जानवर की है. जानवर की है. यार, तु क्या कह रहा है? बस, थोड़े से टेस्ट और करने पड़ेंगे, लेकिन एक बात कंफर्म है, ये वर्टी ब्रा, किसी जानवर की और जानवर में भी ये वर्टी ब्रा कुट्टे की है, कुट्टे की. कुट्टे का वर्टी ब्रा आएगी? ना बस, इन्सान के रीड की हड़ी में कुट्टे की? सर्फ, ये कैसे हो सकता है सर्फ? निखिल, पूरी हड़ी नहीं, सारी वर्टी ब्राज में से सिरफ एक ये वर्टी ब्रा कुट्टे की है, जो इसमें बदल दी गई है. ताकि हमें लगे ही नहीं कि ये किसी कुट्टे की हड़ी है. लेकिट सर्फ, रीड की हड़ीों को उल्टे सीधे तरीके से जोडने की वज़े क्या हो सकती है? शायद हमें बठकाने के लिए बस? आई हमें उल्जाने की कोशिश कर रहा है, बड़ा चाला कही है. वो चाता है कि हम ये C1, C2, C3, C4, C5 इन वर्टेबरे में फसे रहे हैं, पर हमारा ध्यान इस कुट्टे की रीड की हड़ी पर न जाएं. एक बात और बस, क्या? इस हड़ी को देखकर के लगता है कि ये हड़ी किसी बड़ी नसल के कुट्टे की हड़ी है. बड़े नसल के कुट्टे की रीड की आठी, तो पर सचिन पता लगाना पड़ेगा एसे कौन-कौन से डॉग ब्रीडर्स है, जो बड़े नसल के कुट्टे ब्रीड करते हैं, और किन-किन लोगों ने एक कुट्टे पाले हैं. अच्छल गया? ओके, थांकियू सार. क्या का सारुन के न? और कोट्टे की नसल का पता लिए होने, ये वैल हून नसल का कुत्ता है, सर. वैल हून नसल का कुत्ता आप? हाँ, सर. माप कीजिएगा, आप लगों के इन्जार करना पड़ा, बताएए मैं आप ते लिए क्या कर सकता हूं? हमें कोई परिशानी नहीं हुई आप सिर्व इतना मुझे बताइए किया आप वैल हुन नसल के कुट्टे बेचते हैं हाँ सर ये बड़े दुरलब और बड़े आकार का कुट्टा है हम इसे बाहर से मंगवाते हैं अपने कुछ आज ग्रहकों के लिए तब यह आसानी से बता सकते हैं आपके इस नसल के अब तक कितने कुट्टे बेचे आप अधर पीछले साल दो कुट्टे बेचे और इस साल चार दिन पहले एक कुट्टा बेचा वल्यू नसल का फूरे शुद्व चार दिन पहले, सुचिन, इन कुत्तों के सारे डिटेर्स ले लो सर, हाँ, अनिल को होच आगे है, उसने बता है उसने जो कुछ भी कराएगा है जबस्ती करवाएगा है तो फिर उसने कुनी को तो देखा होगा ना? नई सर, उसने कुनी को नहीं देखा देमिट, हमरे पास सिर्फ साड़ी तीन गंडे है, चलो चल ली सर, अमने दो खरदों चेक के लिए, उनके कुत्ते दो सही सलामत है आ निखिल, अब इस घर का कुत्ता देखते हैं, शायद यहीं से कुछ पता चल जाएगा जी, किससे मिलना है? जी, हम लोग CID से, आपके पास वैलिन नसल का कुत्ता है, ना? जी, हाँ, हम उसे देखना चाहते हैं, अंबर आये रेक्स ने कुछ किया है क्या? अज़े नहीं, नहीं, आपके खुत्ते ने कुछ नहीं गिया है, बस हम उसे देखना चाहती है, तरह बुला ही ना आपके रेक्स को सर, वो क्या है कि हमारा नौकर उसको गुमाने के लिए लेकर लिए लेकर गया है? सर बैठ यह ना प्लीज ने ने थैंक यू सर इसका मतलब यह कुटा भी बिखुल ठीक टाक है कि यही है आपका रिक्स जी सर आपको विश्या कहते है मैं फिर से बिश्ता हूँ कि यही रिक्स है जी हा सर देखे हमारे पास जिस कुट्टे का फोटोग्राफ है उसके दाइने आंक के ऊपर मतलब यहां पर एक काला दब्बा है आपके इस रिक्स में वो नहीं है इसके मतलब तो यही हुआ कि जो कुट्टा आप लोगों ने खरीदा है वो यह कुट्टा नहीं है के साब अ किया जी प्लीस हमारे पास वोत कम इस लिए जवाब देजिए किसी की जिन्दगी और मौत का सवाल है फ्लीस अशोक रेक्स गुम होगया था मैं ढर्गी कि तुम नाराज हो जाओगे इसलिए मैं उससे मिलता-जुलता दूसरा खरीद लेगे तुम्हारा प्यारा रेक्स खुम हो गया और तुमने मुझे बताना जरूरी नहीं समझा और दूसरा गुता नहीं आपको पता नहीं चला सर मैं मर्चंट नहीं में पेचले छे महिने से मैं शिप पे था अभी दो दन पहले आया हूँ समाय जी ये आपका रेक्स खुम कैसे हूँ सर हमेशा की तरह मैं रेक्स को लेके रोड में टहलने निकले वो मुझसे दूर भागने लगा मैंने उसे पकड़ने की कोशिश की पर पता नहीं भागते बागते वो कहां खो गया और आपने उसे प्रूणने की कोशिश नहीं की अहां सर बहुत कोशिश की पर मिला ही नहीं अच्छा ये सब कब हुआ कहां पर हुआ चार दिन पहले जंगल के पीछे वाले रास्ते पर जंगल का पीछे वाला रास्ता सर मार बस वक्त बहुत कम है सर जंगल काफी बड़ा और राइस कुड़ोना तला मुश्किल है सर प्रेडियो और पंकच को लगा दो काम पर फोन करो उसे थैंक्यू बेरी माच सर ये एचिपी सर ने हमें अचानक यहां की बुला लिया पता नहीं यार można you with a मानना तो पड़ेगा सर मैंने सुना इन जंगलों में जंगली जानवर रहते अबे बता रहा है या टरा रहा है बता रहो शर मैंने आकबार में पड़ा है एक बार एक आदमी इन जंगलों में कहीं घूमिया था चीथा ने पीछे से उसके पर जपटा मारा और उसे कच्चा चबा दिया कच्चा चबा दिया? अरे बापने! और चीथा तो पीछे से जपटा मारता है, सर? पंकच, एक काम कर! तू आगे देखते हुए चल? मैं पीछे देखते हुए चलता हूँ उल्टा! समझ में नहीं आ रहे है, कुट्टा माय के अखर से भागा क्यों है? मुझे तो लगता है निकेल, कुट्टे को किसी चीज से लग जाया होगा, इसमें भाग गया है कि सब उस खुनी का प्लान हो सकता है अब जल, आख अरे अब अब वहाँ जाड़ियों में कुछ है तर कही चीटा तो नहीं बाक्या सर चीटा बाक्या एक मिनिट ये देखो अड़ियां जरूर इसी से लगचाया होगा, कुट्टे को शबाश पंक, शबाश तुमने मुझसे कुछ नहीं सिखा नहीं वगर एक बात चुरूर सिख ली बहादुरी की बहादुरी? हम सर्क, मैंने तो आपकी बहादुरी कभी नहीं देखी अबे, मैं बहादुर था, बहादुर था में शादी से पहले बगर शादी के बाद तो हाँ हाँ सर्क, ये एक चीजा करें पिर्दे तो नहीं आ गया अबभरे, अब क्य करें भाद को पर भी पचलना आथ आया पंकश भाग, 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 भाग ये देखिये, सर्फ हाँ ये देखिये, बोल लगता है ये घंबाया हूँ ऐसे ये क्या? गुत्ते के दाद के निशान भी तो है इसका मतलब है उलुक इसी दिशा में गये हैं क्योंकि हड्डियां हमें वहाँ पर मिली और यह बहुत यहाँ पर उसी तरह उगाओ देखते हैं यह क्या जंगल का रास्ता तो यही पर खतम हो गया क्या करें अरे भी यह सुनो देखो हम लोग सी आईडी से इसी है गब्राव मत सिर्फ पूस्ताच करने आए एक बात बताओ चार दिन पहले क्या तुम ने यहाँ पर किसी बड़े नसल के कुत्ते को देखा आप शथ रंग का कुत्ता उसके शरीर पर काले काली दभे ते बड़ा खुब्सूरत सा कुत्ता था यह कुत्ता क्या सभ जा तो दिन में बहुत सारे कुत्ते अरे भाई साब आपको बताया न के बड़ीनफी नसर का कुत्ता वो याम कुटा नहीं था? अच्छा, वो जिसे लोग गालियों में लेकर गुमते हैं हाँ ऐसा कुटा तो देखा नहीं, लेकिन चार दिन हो गया, वें दर खाना खा रहा था और एक कुटा जोर-जोर से भोक रहा था को? तो मैं खानने सोल के बाहर आया खुत्ता तो नहीं था लेकिन एक सफेद कलर की वें तेजी से निकल गए शायद वो कुत्ता उसमें हो सफेद कलर की वें जब ऐसे तो तुम लोगों को आदत सी होती है ना किसी भी गाड़ी का नंबर, गाड़ी का मेक याद रखने की तो हो सकता है उस गाड़ी का भी नंबर याद हो तुम ले हाँ साथ वें का नंबर था STU-3339 STU-3339 थैंक यू सचिन इस वें का पता लगाओ सफेद कलर की वें STU-3339 आए पस हो गया नाटाक हाथ उपर इपचाब अपने आपको हमारे हवाले कर तो हाथ उपर एए एए हैट सब दमी सरे कुनी हमारे साथ अजीब खेल खेल रहा है हाँ समझत जुट्टी है तुमारे अंदर कुछ खास नहीं है बड़े मामूली और आंग हो तुम अब मान लो कि तुम उन तीन लोगों को बचाने में नाकाम हो चुके हो तुमार गए अच्छा सरे कोई संकी है इसके हाथ में ये फूल लगता है कुछ बताना चाहता था हमको हां ये हमें कुछ बताना चाहता है कुछ ऐसी चीज जो सारूंखे को भी दिखने ही रही है सारूंखे तो अब तक वहां पहुचा ही नहीं पता लगाना पड़ेगा है क्या ये सुराग जो अभी भी दुन्दलासा है ये सारूंखे सिर्फ 40 मिनिट बचे हैं जो भी करना है जल्दी कर हां बस आई नौ ये रीड की हड़ी की गुत्ती तो सुलजा ले लेकिन उसके आग ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है सर जरूर हमारी नजरों से कुछ ना कुछ तो छूट रहा है आई नो तारीका कुछ छूट रहा है लेकिन क्या छूट रहा है वो तो समझ में आये एक तारीका ये सकल पर कुड़ो जरा तारीका और सब लाओ सर ये विसा ये दांक तो प्लास्टर आफ पैरिस का लगता है तारीका जरा पानी लाओ प्लास्टर आफ पैरिस का दांक कोई प्लास्टर आफ पैरिस का दांक क्यो लगाएगा नेने सालूके ये जरूर खुनी किसी और तरफ पिशारा कर रहा है कि अपके प्रोफेशन में, इस तरीके का फूल मेरे टाइम में, मेरे कॉलेज में कुछ बदमास छात्र अपनी पहचान के लिए छोड़ जाते थे तो इसका यह कि मतलब उसरधन के कि खोनी तेरे मेडिकल कॉलेज के तरह इशाना कर तरह है आँ तेरे मेडिकल कॉलेज की तरह मेरे कॉलेज की तरह Sir, मैं आपसे जिस DVD के बारे में बात कर रहे थी ना, उसके वीडियो में लोगोंने जो कपड़े पहने हैं, और पे भी ठीक, ऐसे ही खूल का प्रिंट बना हुआ है. किस वीडियो के बारे में बात कर रहे हो, तारीका? तारीका, वो वीडियो अन करो. दगाओ, दगाओ, वीडियो लगाओ. प्लिक लो, प्लिक अपसू. क्या बात है, सच में आज ये कर दिखाएगा. और बस, ये तो मेरे कॉलेच्चा गांड है. चरणाओ! गाड़ी उला दी गई है और वहां पर जितने भी लोगे सब तेरा ही नाम दे रहे हैं तो इस वीडियो के बारे में पहले क्यों नहीं बताया तुने हमें यह क्या चक्कर है सालूंखे क्यात्र ले किया उन्मोंं का रिखान का माला प्रेस ज़र किया फिर्फी यह च Ricky तुने हमस्ति वह स्कुलिऑध उस था डमी के पास उस फूल का छोड़ जाना ऑंबेहाँ को यह मुझा मुझे अपने कालेज की तरफ बुलारा रहा है मतलब सरी इन तिनों वेक्टिम्स को भी इसी कॉलेज में रखा गया होगा सिर्फ तीस मिलेट बाकिये तिरे मेडिकल कॉलेज में जाना होगा सिर्फ एर सकेंड बेचल सेर हमारे पास सार वो तीनों मिलेगे का उस तरह पो गए उस तरह खर अदुल घह उआई आजिय को तॉक अदूआ मैं कैसे ठीकर स्था उसकता हूँ तेनों बेगुना लोpower के जान ली क्यों किया तुम लोसाँ सुआलियाई औलग्तुम नहीं मैं कैसे सम्आल सकता हूँ उसमें उसमें तीन बेगुना लोगों के जान लिया मैं उस खुंखार को अपने हाथों से मार करूंगा सानूंखे वक्त बहुत कम है हमारे पास तीन तीन लोगों की जाने चली गई यह इस आदमी के वज़े से और तू ऐसे हताज बैटा तो क्या करो बॉस यह मेरी गलती थी मेरी वज़े से तीन तीन मासुमों की जान बही और मैं कुछ नहीं कर पाया बॉस मैं फेल हो गया तेरी वज़े से जान नहीं है यह तुने जो भी करनलता सब कर लिया अगर वक्त पर काम नहीं आ तो क्या किया बॉस पुझे पहले क्यों नहीं समझ भ़ै, वो फूल, वो पी उपी का दाँत, वो डीवीडी, पहले क्यों नहीं समझा यह इचारा आए? सार, आप अपने आपको क्यों दोशी मांद रहे हैं? जो भी हुआ उसमें आपकी क्या गलती थी? आफ मेरी क्ल्टी। बस, क्या फायदा मेरे encsperience का? मेरे अनुभफ का? क्या फायदा जब मासूनों के चांड मेरे हांखों के सामने चली जाए? क्या फायदा? क्या बात करता है तो, सालू के? अरे सालू के उस इंसान का नाम है जो कभी हार नहीं जानता यहाँ पर कुछ भी नहीं है, उसमें जो कुछ नगुद्दो ढूनता ही है हाँ सर, सर जब उमीद की एक भी किरन दिखाई नहीं देती उस वक्त भी आप ऐसा कुछ ढून निकालते हैं कि हम लोग आसानी से केस सॉल्फ कर लेते हैं मुझरिमों को पकड़ लेते हैं यास, यूरेका, यारेक सालुक है, जेहर बॉड़ी में आया था, टांच से लिकिन सचेन आज मुझरिम जीत कया सी आईडी के ड्यूटी के दौरान जो कुछ भी अमने आप से सीखा है आपका जूश, आपका होसला, सार आपका भी हार नहीं मान सकते आसर, देखता क्या है, सोचता क्या है, उट, लग जा काम पे बस, मैं तुमसे फादा करता हूँ ये सालुक है, तुमसे फादा करता है मैं उस खुनी को छुड़ूँगा नहीं मैं उसे उसके अंजाम तक पहुचा कर रहूँगा बस, यस, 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 ये हुई ना बात सारुन के कभी हिम्मत नहीं आरताब देखना यू सुराग मेलेगा सारुन के, यू सुराग मेलेगा मेरे साथ तुम लोगों का साथ है, सालुके हार सकता नहीं मैं सारुन उसे उसके अंजाम तक पहुचा कर रहूँगा बस, ये शायद किसी कार्डबोर्ड का टोड़ा है, जो अभी तक जला नहीं है ये इसा कुछ हजीब तरीके से उबहा हुआ हूँगा कुछ तो है उसके निचे, तरीकाय काम करो, इससे साफ करो जल्दी मैं कहता हूँ सालुके ज़रूर कोई सुराग मेलेगा हूँए बिलकुल बस, हम उस खुनी तक बाच कर कर रहेंगे सा, से देखिए, यहां पे कुछ लिखा हुआ है एवी, एवी क्या हो सकता है? सर, जेडी रोड़ पे एक कार्टबूर्ड बॉक्स की कंपनी है सर, जो पिछले दो सालों से बन थे और उस कंपनी का नाम है एवी इंटरप्राइज़ तो इसका एक के मतलब हो सकता है कि खुनी ने अपना ठिकाना बना दिया है उदरी एवी एंटरप्राइज़ में काश अब वो जान पाता कि उसकी उल्टी गिंती शुरू हो गई है सर, जेडी एवी एंटरप्राइज़ इसकी फैक्टरी क्या बात है अभी तो हमारा स्वागत गोलियों से हो रहा था अभी एकदम सन्नाटा? सर, लगता है कोई नई चाल चलने वाला है सर, तुमनों देखो उसको सर, मैं शिखारू, मेरे चचेरे भाई भुवेंदर को किसी ने अगवा कड लिया है वो निकल भागने में कामयाब भी हो जाता, मगर उसने फिर से उसे पकड़ लिया सर, इसका मिशलब, वो जीसरा विक्टम अभी भी जिन्दा है हैंबर लो इसको फोन करो चल दी मेरे भाई भुपेंदर ने मुझे यह मदद के लिए बुनाया था हां लेकिन मेरे आने से पहले उसने उसे फिर से पकड़ लिया मैं आपको होरी करने वाला था लेकिन गोली लग लग दी तुम्हें प्रीदु से बचा लो सर निकल गए वाद से कोई बात नहीं तुमने उनलों को देखा था ना, उनको पैचानते हो कुछ याद उनके बारे में सर मैंने खेडकी से उसके जलक देखी थी हां उसका चेहरा जबड़े के पास से जला हुआ था चेहरा जला हुआ था अलो सी आइटी वालो, तुम लोग डाल डाल तो मैं बात बात तुम लोग मुझे कभी पकड़ नहीं सकते भूपेंदर की मौथ इतनी भयानक होगी कि उसका सिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ सिर्फ सियाइटी होगी तेगा तुम लोग अलो अलो कौन दा सर खोनी अब आमें चुनावती दे रहा है सर सर पता नहीं वो लोग भूपेंदर को कहा ले गए होंगे कि ये मामला सालुंके साब के अतीतर और उनके कॉलेज के दिनों से जुड़ा हुआ है तो हो सकता ये जले चेरे वाला आडमी उन्हें में से कोई हो वो समय के जितने भी स्टुडेंट थे सब के बारे में पता लगाना होगा क्या? बीस साल पहले सोया और एक मेहना पहले जग्या ओके, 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 थैंक्यू क्योगा प्रेटी? सर, बीस साल पहले सालुंके साब के मेडिकल कॉलेज के डीम की कार जब उडाई गई तो उस धमाके में कुनान लाम का एक छात्र घायल हो गया और कॉमा में चला गया वो जिस हॉस्पिटल में भरती था वहां से पता चला है कि वो अभी एक मेना पहले कॉमा से बाहरा चुका है वोम धमाके में घायल हुआ था और जो खुनी है उसका चेरा भी जला हुआ है मुझे लगता है ये कुनाल ही खुनी है अब बद्ले की आग में चल रहा है सर अस्पिटल वालोंने कुनाल का पता यसे मिस किया सर जरूब अभुपेंदर को वहीं लेकर केया हुआ ठीक है उसके गर चलते है क्या अड्रस का है तो यहां चुपके खड़ा है बाहर आजाओ कुनाल तुम्हारा खेल खत्म हो जुका है बार आओ अरे तुम मेरे पीछे केसे आ गया अरे आप मुझे लगा कुनाल मेरे पीछे आ गया सिर्फ जूते हैं वहाँ जह करो इस कुनाल ने तो जूते खिलवा दिये मुझे सर् यहां कोई नहीं है कोई बात नहीं यह कुनाल की फाइल मेली गए देख रहा हूँ? सारे सार्टिफिकेट्स और यह अड्रेस दिखा इसमें दूसरा अड्रेस लिखा यहां पे बारा गोल कुंडा कहीं भबेंदर को लेके यहां तो नहीं चुपा बैटा है ब्यूरो में फोन करो यह एड्रेस बेजो उनको बूलो पता लगाएं इसके बारे में जो अरे सर जदी आईए क्या वो फेड़ी मैं अपना बदला लेकर रहोगा जिसने भी मुझसे मेरा कीमती वक्त छीना है मैं उसकी जिन्दगी छीना है जो दर्द मुझे मिला है वो दर्द मैं परावर लोटाऊंगा मैं तुम लोकों पर ऐसा दाग लगाऊंगा जिससे सिर्फ तुम्हारी मौत ही मिटा सकेगी मुझे किसी भी कीमत पर अपना बदला पूरा करना है काफी तैारी कर रखिये इसने बदला लेने की सर्फ सिरी फोटोस है किसे सिर्स में सालूं के सर्टी भी फोटो और सर उन तीन विक्रियम्स की भी फोटोस है यह फोटो तो अभी हाल कही लग रहे हैं? बिल्कुल सर्थ, यह सारी फोटो इस केस की जाँच की दौरान ले गई हैं यह तो माया के घर का फोटो है, यह कुनाल हम पे जासूसी कर रहा है क्या? जासूसों के उपर जासूसी? जहां जहां हम जा रहे हैं हमारा पीछा कर रहा है इस बार आएगा वापस नहीं जाएगा सर्थ, उस आभी को बांग के रखा हुआज यह अद्मी तो भुपिंदर लगता है साथ भुपिंदर, भुपिंदर यह तो बेहुश है मैं कोल देता हूं साथ ने, एक मिन काविन एक मिन अगर वो खोनी इस आदमी को मारना चाहता था तो वॉक्स फैक्टर भी भी मार सकता था इसे यहां पे लाके बांग के क्यो रखा है ओ, मतलब यह हमें मानने के लिए चाल बचाया है उसके और नो, मात का जाल यहां पिछागे रखा खोलो इसे, चल्दी चल्दी, खोलो इसे और जाए कि ऄ लुद अज्दी मुझसे बहतर कोई भी नहीं हो सकता कोई भी नहीं मैं कुछ भी कर सकता हूं कुछ भी मैंने CID वालों को सुला दिया मौत की नेन सुला दिया अब दुन्या में इसके बाद कोई भी अमन और शांती का जिम्मा अपने कंदे पर नहीं उठाएगा अभी एक को सबक सिखाना बाकी है सलूंखे अब तुम्हारी बारी है तुम्हारी बारी है अब तेरी बारी है कुनाल तुम लोग जिन्दा कैसे हो सकते हो तेरे जैसे बीमारी CID का कुछ ने भीगाड सकती CID मरती नहीं मारती है तुम जैसे गुनेगारों को क्या कह रहा था तु डॉक्टर सालूंखे कुछ सबक सिखाएगा चल तुझे डॉक्टर सालूंखे के पास पहुचाते हैं क्यों मारा मासूम लोगों को तुमने है वो मासूम नहीं है वो अपरादी है मेरे अपरादी मैं उन सब लोगों को मार देना चाहता था जिन्हाने मेरी जिन्दगी बरबाद करने में कोई कसर में ही छोड़ी मैंने क्या विगाड़ा था तुमारा मेरी जिन्दगी बरबाद करने में तुमारा बहुत बुला हाथ था सालूंखे तुम जानते थे कि मैं तुम से बहते रूँ इसलिए तुम मुझसे जलते थे ऐसा तुम सोचते हो मगर यह सच नहीं है मैं नहीं मानता इन की कार तुम ने उडाई थे कि मैं तुम से जलते थे